Hi everyone, welcome back to my channel, my name is Asleem and आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंडिगो एलाइन्स की न्यू बेकिंस के बारे में तो इस टाम पे सिर्फ इंडिगो एलाइन्स की लिए ही नहीं, ग्राउंड स्टाफ के लिए भी हायर कर रही है इंडिगो एलाइन्स में क्याबिन क्रू के लिए सिर्फ गर्ल्स एप्लाइ कर सकते हैं बट अगर आप ग्राउंड स्टाफ के लिए अप्लाइ करना चाहते हैं तो इसके लिए बोईस भी अप्लाइ कर सकते हैं तो क्याबिन गुरू बनने के लिए अगर सिर्फ 12 पास हैं, अगर आपने सिर्फ 12 किया तो आप इसके लिए एप्लाई कर सकते हैं, बट ग्राउंड स्टाफ के लिए आप ग्रैजुएट होने चाहिए. तो इस ताइम में वाफिन इंटर्व्यू हो रहे हैं, बैंगलोर में, चंडिगड में, हैदराबाद में, गुवार्टी में, चैननें में एंड मुंबई में, और उनकी जो लोकेश, जो डेट्स हैं, इन जगह पे कब-कब इंटर्व्यू है, वो भी मैंने आपको यहां पे म विजिट करेंगे, तो वहां पे क्लियर ली ऐसा मेंशन किया हुआ है, कि आप वोकेश इंटर्व्यू में जाने से पहले, आपको सबसे पहले उनलाइन अप्लाई करना बहुत ज़ादा जरूरी है, राइट, आपको जो वहां पे एप्लिकंट आइडी देखेगे, उनलाइ इसा मेंशन कर रखा है, जितने भी जो भी eligibility criteria है, कि आपकी communication skills, weight, height, जो भी criteria है मेरे पहले की वीडियो में भी मैं आपके साथ discuss कर चुकी हूँ, अगर आप इसके बारे में जादा जाना चाहते हैं, तो आप उनकी website को एक बार फिर से विजिट कर सकते हैं, तो जो बैंगलोर में सिर्फ वो cabin crew के लिए हायर कर रहे हैं, जो भी eligibility criteria है, जो भी है मैंने आपको मेरे पहले की वीडियो में भी discuss कर दिया है, बट प्लीज आप एक बर उनकी official website पे जाके online apply जरूर करें, जितने भी जो इनोंने बताया है कि आपको क्या पहन के जाना है, क्या क्यारी करके जान अगर आपका first round GD भी हो सकता है, introduction round भी हो सकता है, तो अगर आपका JD round है, तो आपको इसमें इस तरह की topics दे जाएंगी, women empowerment, evasion industry, growing industry, कैसे है, आपने covid pandemic को कैसे utilize किया, आपने क्या क्या किया, खुद पे work कैसे किया, तो आपने जितनी भी activities थी, कुछ नाया आपने सिखा, और सबसे जादा important question जो first round में पुझा जा रहा है, वो है, introduce yourself, ये एक question ही आप से पुझा जाता है, जो interviewer है, वो आपका six second में, means आपका जो impression उनकी mind में आपके लिए बन जाता है, so सबसे important चीज यह है कि जब आप interview के लिए जाएं, जब आप first round के लिए अपीर हों, तो प्ल well-groomed हो के जाएं, body language आपके बहुत जादा अची होने चीज, smile करते हैं, interview में, जब आप interview के लिए जाएं, तो प्लीज वहां पे बिल्कुल शांत न रहें, break the ice by speaking to your colleagues, जो भी आपके साथ interviews देने आया हैं, उनसे बात करें, because जब आप interview के लिए जाते हैं, तो आप हो सके त आपके साथ जितने भी candidates हैं, उनसे आप बात करें था कि आपकी hesitation कम हो, nervousness आपकी कम हो, so ये सारे important questions थे, जो आप से पुछे जा सकते हैं, and basically interview में, वो ये पुछते हैं, कि आपकी communication skills कैसी हैं, right, कोई specific topic वो आपको नहीं देंगे, अगर आपको अपने introduction में कुछ बता रहे है करें, जिसका आप रियल में reply कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से आपसे वो cross questions पुछेंगे, तो बस basically वो आपका ये चेक करते हैं, कि आपकी Hindi and English पे अच्छी command है या नहीं है, आप smile कर रहे हैं, ये सारे चीज़े बेसिक बेसिक चीज थी, and अगर आपको जानना है कि क्या-क्य eligibility criteria है, तो आप उनकी website प्लीज जरूर visit करें, वहां से online apply कर सकते हैं, thank you so much for watching.